Lalbagh botanical garden, सामने ही पहाड़ दिख रहा है। चलिए यहाँ से टिकट ले लेते हैं। क्या नाम है साकिब?
Bonsai tree
bonsai tree. ये देखिए क्या मस्त लग रहा है, इसको अगर घर में लगा दिया जाए क्या खूबसूरत लगेगा।
एक लेकर के चले क्या ऑफिस के लिए?
अरे नहीं यार। <laughs> तो भाई लालबाग आप देख रहे हो, ये तो नर्सरी है, एशिया का सबसे बड़ा नर्सरी। जो प्लांट आप सोच सकते हो, दिमाग में ला सकते हो, वो सब अवेलेबल होगा। Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Shahi vlogs. तो आज एक स्पेशल Vlog है। आज संडे है, कहीं हम जा नहीं सकते हैं, कोई इंस्टीट्यूट आपको नहीं दिखा सकते हैं, कोई कॉलेज आपको नहीं दिखा सकते हैं। तो आज हम जाएंगे थोड़ा घूमने। बहुत लोग बोलते हैं भाई Bangalore में कहाँ घूम सकते हैं, क्या जगह है, या BTM में आसपास कहाँ पे आप घूमने जा सकते हैं, या ऐसा क्या फेमस है Bangalore में जो कि आपको घूमना चाहिए, जाना चाहिए, ज़रूर से जाना चाहिए। तो सबसे पहला नाम आता है Bangalore का Botanical garden, Lalbagh में है। BTM से थोड़ा सा दूर है, मतलब मिड ऑफ सिटी है। जितने भी आसपास के जगह हैं Bangalore में उन सबसे पास में पड़ता है और काफ़ी फेमस है। मतलब यहाँ पे जो वैरायटीज़ हैं प्लांट्स के, फ्लावर्स के, वो आपको पूरे वर्ल्ड में, पूरे एशिया में सबसे ज़्यादा वहीं देखने को मिलता है और कहीं नहीं मिलेगा उतने वैरायटी का प्लांट पौधा।
आप टेंशन मत लीजिए, आपको अभी हम ले करके चलते पूरा दिखाते हैं, वीडियो पूरा देखिए, मौज कीजिए। मज़ा आए तो भाई वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके बताइए कैसा लगा, दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर कीजिए। अब हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स पूछते थे हमसे कि भाई कहीं ऐसा जगह बताओ जहाँ पे हम जा कर के घूम ले, तो ये जगह जो है ये सस्ता भी है और घूमने के लिए बहुत ही फेमस है,
बेस्ट है। पूरा एक दिन लेके जाओ, आराम से घूमो, मज़ा आएगा, वक्त बिताओ, मज़ा करो। Lalbagh का दो गेट है, एक मेन गेट और ये बैक गेट है। अभी हम लोग बैक गेट पे आए हैं, लेकिन हम लोग यहाँ से एंट्री नहीं लेंगे, हम लोग जाएंगे मेन गेट से एंट्री लेंगे। ये देखो, तो मेन गेट ज़्यादा अच्छा है, तो जब वीडियो बना रहे हैं तो अच्छे से मेन गेट दिखा के बनाएंगे। पहुँच गए हैं Lalbagh, ये मेन उसके सामने का रोड है और ये है Lalbagh. यहाँ से टिकट ले लेंगे हम साइड से और फिर अंदर चले जाएंगे। ये देखिए, Lalbagh botanical garden, सामने ही पहाड़ दिख रहा है। चलिए यहाँ से टिकट ले लेते हैं। टू व्हीलर का 30 रुपये, फोर व्हीलर का 40 रुपये और अडल्ट का 30 रुपये। टिकट दिखाओ एक बार। और चिल्ड्रन का 10 रुपये। ये देखिए टिकट है, हमने एक टू व्हीलर का लिया है और दो अडल्ट हैं तो 90 रुपये हुआ। चलिए अब चलते हैं अंदर।
जितना आदमी का वैल्यू उतनी गाड़ी का भी।
हाँ, फोर व्हीलर का उससे ज़्यादा है, 50 रुपये। सबसे पहले हम लोग अपनी बाइक पार्क करेंगे और फोर व्हीलर भी आप यहाँ ऐसे लगा सकते हो। देखो लोग लगा के गए हैं, बस टिकट लेना है आपको फोर व्हीलर के लिए। और जो पैदल वाला है ना वो अंदर से जा रहा है, ये उनका रास्ता बना हुआ है, और जो व्हीकल वाला है वो इधर से। बहुत ही खूबसूरत है, एंट्रेंस में इतना ज़्यादा खूबसूरत है और बहुत बड़ा है, तो आप थकने वाले भी हो।
पार्किंग में लगाना है।
और खाने पीने का सामान भी है यहाँ पे, देखिए पूरा इंतज़ाम है। यहाँ पार्किंग है, तो भाई साकिब पार्किंग लगाओ, कहीं पार्क करो, अंदर ले लेना उस साइड में। यहाँ से हम अंदर लगा देंगे पार्किंग में। देखिए सबसे पहले जब आप गाड़ी पार्क कर देते हैं, अंदर घुसते हैं, सबसे पहले आता है the nursery main. यहाँ नर्सरी है, आप घुसिए और तरह तरह का आपको प्लांट दिखने को मिलेगा। यहाँ आपको बीज भी मिलेगा, सर्विस भी मिलेगा और साथ में बताया भी जाएगा कि कैसे बोना है उस प्लांट को। और सस्ता भी पड़ता है, मैंने सुना है जब आप बाहर से लेते हो काफ़ी महंगा पड़ता है, लेकिन आप Lalbagh के अंदर से लेते हो तो काफ़ी सस्ता पड़ता है।
ये नर्सरी सब लोग लेकर के भी जा रहे हैं प्लान।
देखिए ये देखिए लोग लिए हुए हैं। ये देखिए आप पर्सनल अपना ले लो एक ऐसा गाड़ी <laughs> और नर्सरी में से जो प्लांट आपको पसंद आता है वो उठाओ और उसकी बिलिंग कराओ और आप उसको घर लेके जा सकते हो। बहुत बड़ी नर्सरी है, इतना बड़ा नर्सरी आपको पूरे एशिया में कहीं नहीं मिलेगा।
पूरे दुनिया में कहीं नहीं मिले
नहीं, एशिया की मैं बात कर रहा हूँ, दुनिया का मुझे नहीं पता।
भाई। तो एशिया पूरे दुनिया में सबसे बड़ा है ना।
दुनिया में बहुत बड़ी है। अच्छा ये प्लांट देखो, ये प्लांट आपने देखा होगा, अगर आपने हैरी पॉटर देखा है ना तो उसमें ऐसा कुछ प्लांट होता है जिसका वो रिसर्च करते हैं, जिसको उखाड़ते हैं तो बहुत तेज़ आवाज़ निकल के आता है।
बोनसाई,
<laughs> हमको नाम नहीं पता है भाई, क्या नाम है साकिब?
Bonsai tree
Bonsai tree. ये देखिए क्या मस्त लग रहा है, इसको अगर घर में लगा दिया जाए क्या खूबसूरत लगेगा।
एक लेकर के चले क्या ऑफिस के लिए?
अरे नहीं यार <laughs> लेंगे बाद में।
हाँ,
ये देखिए बहुत तरह का, मतलब हर किस्म का प्लांट जो भी आप सोच सकते हैं या पूरी दुनिया में आप जितने भी तरह का प्लांट देखें वो मिल जाएगा आपको। वाह ऑसम। चलो अब दूसरी तरफ चलते हैं, बहुत बड़ा है, ज़्यादा टाइम इसी में ले लेंगे तो फिर हमारी वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। ये तो भाई प्लांट का है, फूल का अलग से है, जैसा ये प्लांट का दिख रहा है वैसे ही आपको फ्लावर्स का मिलेगा। ये देखिए हम इस साइड आ गए हैं, ऐसे प्लांट्स चाहिए, ऐसा प्लांट चाहिए।
अरे हम फेस कैम भी कर लेते हैं सर। हेलो,
ये देखिए बम्बू वाला है, ये सब अवेलेबल है इधर। तो भाई LALBAGH आप देख रहे हो, ये तो नर्सरी है, एशिया का सबसे बड़ा नर्सरी। जो प्लांट आप सोच सकते हो, दिमाग में ला सकते हो, वो सब अवेलेबल होगा यहाँ पे, आपको मिल जाएगा। आपको एक ट्रॉली ले लो, जो प्लांट पसंद आता है उसमें रखो और जाके बिलिंग कराओ और वो आप घर पे ले जा सकते हो। और ये भी मैंने सुना है काफ़ी सस्ता पड़ता है, अगर आप मार्केट से लेते हो, बाहर से लेते हो, उससे बहुत ही सस्ता पड़ेगा। और लोग ज़्यादातर Bangalore में जो भी रहता है यहीं से ले जाता है अपने घरों के लिए। आप इवन Bangalore में कहीं भी चेक करेंगे ना, सबके घर कुछ ना कुछ प्लांट ऐसा देखने को मिल जाएगा और मैक्सिमम लोग यहीं से ख़रीद के ले जाते हैं। मतलब हर तरह का आप कोई इंटरनेट पे देख रहे हो, कोई दूसरे दुनिया का, दूसरे दुनिया नहीं दूसरे देश का देख रहे हो, वो भी देखने को आपको मिल जाएगा। चलिए थोड़ा सा दूसरे सेक्शन में चलते हैं, फ्लावर वाले पे, तो वो थोड़ा और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा आपको। लेकिन जो ब्यूटी ये सब प्लांट देता है ना भाई, वो फ्लावर नहीं दे पाएगा। हम अभी तक गोप्रो से बना रहे थे, लेकिन गोप्रो से 6 मिनट का मैंने वीडियो बना दिया, वो हीट हो गया और वो अभी ठंडा हो रहा है। चलिए अब फ़ोन से आपको थोड़ा दिखाते हैं। अब हम आ गए हैं फ्रूट सेक्शन में। ये देखिए यहाँ पे लाइम का पौधा है पूरा, नींबू। और थोड़ा सा आप आगे बढ़ेंगे तो एक बड़ा वाला नींबू आता है बड़े शेप का, वो मिलेगा आपको। ये देखिए ये ऑरेंज का पौधा है, ये पोमेलो बड़ा वाला जो नींबू होता है उसका पौधा है, ये ख़रीद सकते हैं आप।
ऑलमोस्ट हर टाइप के फ्रूट्स का पौधा है।
लीची का भी है, ऑरेंज का पौधा 200 रुपये का है। और थोड़ा सा आप आगे आएंगे, ये देखिए कसैली हो गया, एरी कैनॉट, और फिर उसके बाद ताइवान पिंक गुआवा, जो आप पिंक कलर का गुआवा खाते हैं, लाल लाल, मज़ा आता है खाने में, वो देखने में भी।
सुपारी
ये देखिए गुआवा है, इलाहाबाद का भी है, ताइवान का है, मतलब हर जगह का मिल रहा है भाई। 200 से 400 रुपये इसका रेट है। सपोटा है। और आगे आइए, ये देखिए इधर आम का पेड़ हो गया, ये भी आपको हर तरह के आम का पौधा मिलेगा। आपको जहाँ का चाहिए पौधा वहाँ का ले सकते हैं। ये देखिए सेब का है, एप्पल, ये भी आपको कश्मीरी सेब चाहिए वो भी मिल जाएगा, अलग अलग नाम भी लिखा है। अनार का हो गया, तो मतलब आपको हर चीज़ अवेलेबल है।
ये देखो, अंगूर का पेड़, अंगूर का
अंगूर अवेलेबल है, ग्रेप्स, सब कुछ अवेलेबल है जो भी आपको चाहिए। पेड़ पौधा, जंगली प्लांट, फ्रूट, ये बैम्बू है, आप जाके लगाइए।
ये है बैम्बू, बड़ा वाला है ये।
हाँ ये बड़ा वाला है, बड़ा हो जाएगा पूरा। ये देखिए मतलब सब कुछ। और देख रहे हो आगे ट्रॉली में कैसे लोग शॉपिंग कर रहे हैं, एक ट्रॉली ले लिए हैं और यहाँ से ख़रीद के जा रहे हैं। आपको बिलिंग कराना है, जो भी आपको पौधा पसंद आता है आप ले सकते हो। और मस्त मौली साहब बना के दे रहे हैं एकदम, ये देखिए। और फिर घूमने निकलेंगे। नर्सरी हमने आपको दिखाया, बहुत मज़ा आया हमें भी, आपको भी I hope अच्छा लगा होगा। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना भाई। अब जल्दी से अमरूद खाते हैं और निकलते हैं, खाते खाते घूमेंगे।
देखिए भाई, जब आप सबसे पहले एंट्री लेते हैं Lalbagh में तो ये आपको हिल देखता है, छोटा सा, छोटा नहीं फिर भी बड़ा है लेकिन बहुत ज़्यादा ऊंचा नहीं है, तो इसको हिल ही बोलेंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए लोग कितना एंजॉय कर रहे हैं, आराम से आके बैठे हुए हैं। और यहाँ से आप आधा देख सकते हो, बड़ा खूबसूरत है। चलते हैं अब आगे निकलते हैं और भी देखते हैं क्या क्या अवेलेबल है। देखिए यहाँ फिर से एक पॉली हाउस हमें दिख रहा है, वहाँ भी हम जाएंगे।
हाँ वहाँ
ओ वो बड़ा वाला हाउस है पॉली हाउस, तो चलते हैं सामने, वो भी दिखाते हैं। ये देखिए, अब अगर लुक देखोगे आप, दोनों तरफ से पेड़ है, पूरा घिरा हुआ है। इतना धूप होने के बाद भी अंदर ठंडा है।
पेड़ भी बहुत खूबसूरत वाला पेड़ है, बहुत हैवी हैवी पेड़ है।
हाँ, बहुत हैवी और ख़ूबसूरत पेड़ है। यहाँ पे कहा जाता है कि एशिया का सबसे पुराना पेड़ इसी में है, बॉटनिकल गार्डन में है, Lalbagh में।
और ये देखो, ये पेड़ देख लो भाई कितना मोटा है। वहाँ देखो वो वाला।
सही में बहुत हैवी हैवी पेड़ है।
यहाँ पे तैयारी भी चल रही है, 15 अगस्त को बहुत ही अच्छा शो लगता है यहाँ पे। और बहुत बड़ा सा पार्क है, इसके अंदर भी बहुत खूबसूरत लग रहा है देखने में, अच्छा भी लग रहा है। जब ये 15 अगस्त को रेडी होगा ना तो उसका फिर अलग ही लुक होगा। उस दिन भी हम कोशिश करेंगे कि आएँ, और आप लोग भी अगर बेंगलोर में हो तो ज़रूर से आओ। 15 अगस्त को हर साल यहाँ पे लगता है एग्जीबिशन प्रोग्राम होता है, बहुत अच्छा रहता है, तो आना चाहिए। बहुत शानदार है, बहुत बड़ा सा है। अंदर चलते हैं और
देखिए घूमते घूमते हम आ गए हैं एक और गार्डन में जो कि बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ तक कि ये सामने देखते हो आप कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। 26 जनवरी होता है, 15 अगस्त होता है। ये जो आप देख रहे हो पूरा हाउस, इसमें पूरा फ्लावर और गार्डन बनता है स्पेशली सेलिब्रेट करने के लिए। बहुत ज़्यादा मज़ा आता है देखने के लिए। ऐसा बोला जाता है दुनिया का हर प्लांट पौधा वहाँ पे मौजूद होता है।
ऐसा बोला जाता है,
फूल स्पेशली फ्लावर्स का लगता है वो मेला।
अब होता है कि नहीं नहीं पता।
नहीं ज़रूर होता होगा, कोशिश करेंगे हम लोग 15 अगस्त पास है, 15 अगस्त में आने का ना।
हाँ,
चलिए अब और आगे चलते हैं और दिखाते हैं।
अगर इस वीडियो पे सुनना, अगर इस वीडियो पे 5 लाख लाइक्स आ गए तो हम आएंगे।
<laughs> नहीं आना चाहते हो, सीधे सीधे बोल दो ना। <laughs> भाई हम लोग थोड़ा देर यहाँ पे रुके हैं, सुकून मिल रहा है और हवा चल रही है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, धूप है नहीं, पेड़ पौधा है।
बहुत तेज़ हवाएं चल रही है
लेक के पास आप जानते हो कि जब साफ़ सुथरा लेक आपको मिल जाए, पहाड़ी जगह मिल जाए तो कितना आनंद आता है वहाँ पे। थोड़ा देर यहाँ रुकेंगे, मौज मस्ती करेंगे और फिर निकलेंगे आगे, देखेंगे क्या क्या अवेलेबल है।
अभी। ये क्या बोलते हैं, मुन्ना भाई MBBS वाले आनंद भाई भी रहते हैं, वो भी ठीक हो जाते हैं यहाँ पे।
ये देखिए हम लोग आ गए हैं Lalbagh के लेक पे, जो पहाड़ के ऊपर है पूरा। ये लेक पहाड़ के ऊपर है।
और बहुत बड़ा है, इस साइड भी है। बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है यहाँ पे, सुकून मिल रहा है। और ये देखिए, इसको पाम ट्री बोलते हैं या पता नहीं, शायद कसैली वाला पेड़ है। ये खूबसूरत लग रहा है। वहाँ से भी जाने का, आप यहाँ से उस साइड जा सकते हो, घूम सकते हो। इतना बड़ा है कि आप पूरा एक दिन में तो नहीं घूम सकते हो। अगर वो गाड़ी इलेक्ट्रिक वाला ले लेते तो घूम लेते ज़रूर से। ये देखिए हम आ गए हैं सब्ज़ी के फार्म में और इसमें हर किस्म का सब्ज़ी हमको देखने को मिल रहा है। अगर हम सिर्फ मिर्ची का प्रजाति दिखाएं आपको तो देखिए मिर्चा, थोड़ा सा जूम करते हैं, ऑरेंज मिर्चा है। और ये आप उसके पीछे देखिए ब्लैक कलर का मिर्चा है। यहाँ देखिए, ये देख रहे हो, ये ब्लैक मिर्चा है, रेड कलर का है, येलो कलर का है, ग्रीन कलर का है। कि भाई मिर्ची कितनी प्रजाति है।
और उसके बाद फिर इसके अंदर अंगूर का पेड़ है, कद्दू का पेड़ है, लौकी का पेड़ है।
हाँ, पेड़ नहीं होता है, पौधा होता है सब बहुत।
हम आसानी के लिए सबको पेड़ बोल दे रहे हैं।
<laughs> लेकिन ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग हमें लगा क्योंकि हम देख देख के पहचान जा रहे हैं कि वो देखो वहाँ बीट रूट का है, ये बैगन का है, फिर कैबेज है, कॉलीफ्लावर है, भिंडी है,
<laughs> गाजर है, खीरा है,
गाजर है, नेनुआ, लौकी, अंजीर है इसी में,
अंगूर भी फला हुआ, केला है।
अंगूर मैं दिखाता हूँ आपको,
ये नहीं पहचानता था अंगूर का पेड़।
ठीक है। हाँ, हम अंगूर का नहीं ना देखे ना भाई पेड़ अभी तक, पौधा। ये देखिए, ये अंगूर का पत्ता देखिए कैसा है, ये अंगूर है। ये देखिए यहाँ पे अंगूर खिला है, मतलब निकला है। और भी आपको अंगूर हम दिखाएं, और भी कहीं कहीं देखने।
और अंदर है उस साइड,
ये देखिए यहाँ पे अंगूर है। <laughs> ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग हमको लगा।
वहाँ भी है
और फिर ग्रेप्स के बाद आप अगर देखोगे तो इसके बाद पंपकिन है, कद्दू है, बहुत कुछ है इसमें। लेकिन ये बंद है सेक्शन, इसमें हम जा नहीं सकते क्योंकि इसमें टमाटर लगा हुआ है और बहुत ज़्यादा टमाटर निकला है, इसीलिए हमको लग रहा है बंद करके रखा है।
सब टमाटर। <laughs> बहुत अलग अलग टाइप का टमाटर है।
हाँ,
तो गाइज़ फाइनली अब घूम फिर करके करीब करीब जो है अभी 4 बजने वाला है, 4 4:30 बजने वाला है और हम लोग थक गए भाई। करीब 3-4 घंटे से हम लोग घूम रहे हैं।
लेकिन पूरा नहीं घूम पाए हैं अभी भी हम।
हाँ,
तो अगर आप पहली बार आ रहे हो तो हम यही बोलेंगे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल ले लो, वो पूरा आपको घुमा देगा। फिर दूसरी बार आते हो तो खुद से घूम लो।
खुद से घूम लो और अच्छा जगह है, आ सकते हो, फैमिली के साथ भी आ सकते हो, दोस्त के साथ भी ग्रुप बना करके आ जाओ भाई, 4, 5, 10 लोग, उसमें भी मज़ा आएगा। और ईज़िली आपको अगर BTM side में रहते हो तो बस आपको ईज़िली मिल जाएगी। KR market के साइड की अगर बस पकड़ते हो तो वो आपको इधर ही से लेकर के जाएगा।
नहीं, Lalbagh बोल के भी पकड़ सकते हो, बहुत भाई फेमस है Lalbagh, वैसे नहीं है।
हाँ, बहुत फेमस है, ईज़िली आपको मिल जाएगी बस। तो आओ यहाँ पे घूमो फिरो जाओ। अब हम लोग थक गए, अब यहाँ से निकलेंगे तो हम अपना Vlog यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। अगर Vlog पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.